हेलो अबडिवन आज के सिसिंट में मैं बात करेंगे वैजि के फी स्ट्ट्चतिर के बारे में आप सभी को पताएं कि वैलोर को मिलाएं तो चार केंपट्स और प्रदेश और भुपाल में एक कैमपस तो उसके पीश कांप सेक करने वाले हैं तो आज किसे इसे में हम लोग चन्हीं चाहता है या फिर अड्मिशन ले लिया है उनको पता हुआ जिनको पता नहीं है वो इस वीडियो को देख कर आपको पता दाएगा तो इनके जो courses है अलग-अलग courses है BTEC, Bachelor of Design, BCA, BSC, BCOM तो सारे के तो मैं नहीं बताऊंगा लेकिन जो main courses है जैसे कि BTEC उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ BTEC में भी दो group हैं तो देख सकते हो group A जिसमें आपका BTEC, Bio Engineering, Bio Technology, Chemical Engineering, Civil, Electrical, Electronics and Instrumentation and Fashion Technology यह आता है group A में, यह आप group B में बात करें तो यहाँ पर आपका जो computer science का specialization branches है वो आते हैं और aerospace engineering आता है group A में बात करें तो group A के लिए जो आपका tuition fees है वो है 1,73,000 और deposit, caution deposit मने जो के refundable होता है और one time मतलब कि फर्स्ट बार आपको जमा करना होता है वो तीन अजार उपे तो first year का जो fees है वो है 1,76,000 group A के लिए और यह campus चन्ने का है और चन्ने वेलोर दोनों campuses के लिए इसमें hostel fee included नहीं है तो इस बात का ध्यान रखना देना आप बात करते हैं group B जो की computer science के लिए तो उसमें 1,95,000 आपको देना होगा तीन अजार उपे आपका caution मनी होगा caution deposit जो के one time आपको देना होता है जब आप complete कर लेते हो अपनी पढ़ाई तो आपको वापस कर दिया जाता है total 1,98,000 आपको fees देना होगा after concession जो भी discounted scholarship लगागे तो यह discount करके आपको 1,98,000 देना होता है भुपाल campus की बात करें तो यहां देख सकते हो 1,98,000 आपका tuition fee है 3,000 आपको caution deposit है और first year की fees की बात करें overall 2,01,000 के करीब है after concession then BR की बात कर लेते हैं यह आपका Chennai और Veloar campus का है तो 2,85,000 3,000 आपको caution deposit है और 288 आपको 2,88,000 आपको overall देना होगा BCA, BSC, BCOM और BBA के लिए 57,000 आपको देना होगा first year में और जितने भी year करते हैं उसको multiply कर लेना integrated MTEC program की बात की जाए तो यहां पर भी category wise है category 1, category 2 और category 3 first, second और third year में आपको यह fees देना होगा Veloar, Chennai और AP campus के लिए अंदरबर्देश के लिए category 1 के लिए first year में 96,000 और तीन से multiply करते हो तो तीन year में आपको यह fees देने होंगे 96, 96, 96 category 2 के लिए 1,59,000 है और category 3 के लिए 1,92,000 आपको per year fees देना होगा इसके लिए 2,000 रुपया आपको first year में caution deposit देना होगा और दिख सकती होंगे आपके category 1 में जो fourth year के लिए fees है वो 98,000 और fifth year में आपका 1,1,200 करीब देना होगा इसके बात भुपाल के बात करें तो भुपाल में भी category 1 और category 2 है यहाँ पे 97,000 1,60,000 और 2,000 रुपया आपके caution money fourth year में आपका 99,000 और category 1 को और fifth year में आपका 1,2,000 category 2 के लिए 1,62,000 और fifth year में 1,65,000 तो यह आपको overall fees देना होगा चुकि आप अगर Amtech integrated program में admission लेती हों तो यह overall fees structure है यह हमारा टेलिग्राम चनल है जाके join कर सकते हो वीडियो के update के लिए link डिस्क्रिप्शन में या फिर टेलिग्राम आप में सर्च कर लोग अधिरेट पलवास फिल्म्स चैनल के support के लिए subscribe जरूर है subscribe कर देना यह red वाला बटन है और bell icon के बटन भी होगा उसको भी प्रेश कर देना और वीडियो चल लगे तो like और share must है कोई भी query है तो comment कर देना so thank you for watching thank you एाँ व्याँ लागा ँटनाच कर दो